दोस्तों, air purifier का जो कॉन्सेप्ट है वो हमारे इंडिया के लिए बहुत ही नया है और इसीलिए आपके मन में तरह-तरह के सवाल आ सकते हैं कि कौन सा air purifier आपके लिए बेस्ट रहेगा। तो चिंता करने की कोई बात नहीं है दोस्तों, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपके लिए सबसे बेस्ट कौन सा air purifier रहेगा वो गाइड करके दूंगा। और साथ ही साथ इस वीडियो के एंड में मेरा रिसर्च के अकॉर्डिंग top 10 air purifier जो कि मार्केट में अवेलेबल है वो भी आपको बता दूंगा। तो एक air purifier खरीदने से पहले सबसे पहले आपके दिमाग में कुछ फैक्टर्स के बारे में क्लियर कॉन्सेप्शन रहना चाहिए। तो वो फैक्टर्स क्या-क्या है दोस्तों, वो हम लोग एक-एक करके देख लेते हैं। तो सबसे पहला फैक्टर जिस पे आपको सबसे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए वो है फिल्टर। दोस्तों, मार्केट में तो बहुत तरह-तरह के फिल्टर का ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाएंगे, लेकिन उनमें से सबसे जो बेस्ट फिल्टर होता है वो होता है हेपा फिल्टर। हेपा फिल्टर का फुल फॉर्म होता है हाई एफिशिएंसी पार्टिकुलेट एयर। दोस्तों, एक हेपा फिल्टर PM 2.5 filter का यूज करता है, जो कि अब तक का सबसे ज़्यादा इफेक्टिव फिल्टर माना जाता है। एक हेपा फिल्टर 0.3 माइक्रोमीटर साइज के पार्टिकुलेट मैटर को फिल्टर करने की क्षमता रखते हैं। दोस्तों, ये जो पार्टिकुलेट मैटर होता है, जैसे कि डस्ट पार्टिकल और कुछ एलर्जेंस जो कि हमारे खाली आंख में से दिखाई नहीं देता है, वो इसको छन्नी की तरह छान लेता है। एक हेपा फिल्टर आपके रूम के पॉल्यूशन को 99% तक कम करने का क्षमता रखता है। तो इसीलिए एक हेपा फिल्टर को ही सबसे ज़्यादा बेस्ट फिल्टर माना जाता है एक air purifier के लिए, और आपको हमेशा एक, एक हेपा फिल्टर की तरह ही टारगेट करना चाहिए। दोस्तों, आपके purifier में हेपा फिल्टर के साथ-साथ एक प्री फिल्टर और एक एक्टिवेटेड कार्बन फिल्टर अगर मौजूद हो तो उसको देना सबसे बेस्ट रहेगा। जो फिल्टर्स में ये तीनों का कॉम्बिनेशन होता है वो फिल्टर्स सबसे अच्छा होता है। दोस्तों, एक हेपा फिल्टर तो सिर्फ छोटे-छोटे डस्ट पार्टिकल और एलर्जेंस को छान लेता है, लेकिन आपके हवा में जो टॉक्सिक एलिमेंट्स मौजूद है उसको एलिमिनेट नहीं कर सकता है। तो इसी के लिए यहाँ पे एक काम आता है एक्टिवेटेड कार्बन फिल्टर का। दोस्तों, एक एक्टिवेटेड फिल्टर कार्बन आपके रूम के अंदर मौजूद सारे जो हार्मफुल टॉक्सिक एलिमेंट्स है आपके गैस के अंदर उसको एलिमिनेट कर देता है।
तो इसीलिए एक एक्टिवेटेड कार्बन फिल्टर भी बहुत अच्छा माना जाता है। इसके साथ साथ अगर हम लोग देखें तो एक प्री फिल्टर का होना भी अच्छा माना जाता है। दोस्तों, एक प्री फिल्टर का काम होता है कि आपके मेन फिल्टर में मेन एयर आने से पहले ही जो बड़े साइज का डस्ट पार्टिकल्स और एलर्जेंस होता है उसको ये फिल्टर आउट कर देता है। इसके वजह से क्या होता है दोस्तों, इसके वजह से आपका जो मेन कंपोनेंट, मेन जो फिल्टर है उसमें लोड प्रेशर कम पड़ता है और इसी वजह से आपका जो मेन फिल्टर है उसका लाइफ स्पैन भी इंक्रीज हो जाता है। दोस्तों, एक जो मेन फिल्टर है उसका प्राइस भी बहुत ज़्यादा होता है एज कंपेयर टू इस प्री फिल्टर का। इसीलिए आपको अगर एक प्री फिल्टर का ऑप्शन मिलता है, ये आपके मेन फिल्टर के कॉस्ट कटिंग में भी हेल्प करता है, क्योंकि ये ओवरऑल आपका मेन फिल्टर का लाइफ स्पैन भी बढ़ा देता है। दोस्तों, हेपा फिल्टर में भी आपको बड़ा फिल्टर साइज और हाई फिल्टर ग्रेड्स पे ध्यान देना चाहिए। आपका फिल्टर साइज जितना बड़ा होगा, जितना लार्ज होगा, उसका ही उतना एफिशिएंसी अच्छा होगा। इसके अलावा आपको minimum target grade H thirteen तक रखना चाहिए। एच थर्टीन ग्रेड्स के ऊपर जो ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं वो तो ऑब्वियसली अच्छे होते हैं, लेकिन आपको मिनिमम टारगेट एच थर्टीन तक रखना चाहिए। अब हम लोग बात करते हैं सेकेंड फैक्टर की, जो कि है साइज। दोस्तों, आपको एक एयर फिल्टर आपके रूम के साइज के अनुसार ही आपको खरीदना चाहिए। अगर आप एक बड़ा रूम के लिए एक अंडर साइज purifier खरीद लेते हैं तो उस purifier पे आपका बहुत ज़्यादा लोड और प्रेशर पड़ जाएगा और इसी वजह से आपका जो purifier का लाइफ स्पैन है वो भी डिक्रीज हो जाएगा। इसीलिए आपको एक ऑप्टिमल परफॉर्मेंस के लिए एक सही साइज का purifier चुनना भी बहुत आवश्यक है। दोस्तों, यहाँ पे मैं एक रफ आइडिया दे देता हूँ कि आपको कौन सा वाला साइज का purifier लेना चाहिए। अगर आपका रूम साइज 28 स्क्वायर मीटर या उससे कम हो तो आपको एक स्मॉल साइज purifier लेना चाहिए। अगर आपका रूम साइज 28 स्क्वायर मीटर से लेकर 65 स्क्वायर मीटर तक है तो आपको एक मीडियम साइज का purifier भी काम चल जाएगा। और अगर आपके पास 65 स्क्वायर मीटर से 176 स्क्वायर मीटर तक के रूम साइज हो तो आपको ज़रूर से ज़रूर एक लार्ज साइज का purifier ही ऑप्ट करना चाहिए। अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट फैक्टर की तरफ, जो कि है C A D R rate. C A D R का फुल फॉर्म होता है दोस्तों क्लीन एयर डिलीवरी रेट। इसको बहुत समय ए सी एच रेट भी कहा जाता है। ए सी एच का भी फुल फॉर्म होता है दोस्तों air change per hour rate. दोस्तों, अब हम बता देते हैं कि सी ए डी आर और ए सी एच रेट इन दोनों का मतलब क्या है। दोस्तों, सी ए डी आर का मतलब होता है कि आपके रूम के अंदर मौजूद जो एयर है उसको आपका purifier एक घंटे में कितने बार कंप्लीटली चेंज कर सकता है। तो आपका सी ए डी आर या फिर ए सी एच रेट जितना हाई होगा उतना ही आपके लिए अच्छा है। अब हम लोग अगर बात करें नेक्स्ट फैक्टर की, वो है नॉइज लेवल की।
दोस्तों, आपके air purifier के नॉइज़ लेवल पे भी आपको ध्यान देना चाहिए इसी कारण, क्योंकि अगर आप रात को सोते हैं और ये ज़्यादा ही नॉइज़ करता है तो आपके स्लीप के लिए भी ये बहुत डिस्टर्बिंग हो सकता है। इसी वजह से आपको एक 50 डेसिबल तक ही नॉइज़ लेवल का टारगेट रखना चाहिए। जो purifier का 50 डेसिबल या फिर उसके नीचे नॉइज़ लेवल है वो आपको ऑप्ट करना चाहिए। नेक्स्ट फैक्टर की अगर हम लोग बात करें जो कि है सर्टिफिकेशन स्टैंडर्ड्स। दोस्तों, आपको purifier के सर्टिफिकेशन स्टैंडर्ड्स पे भी ध्यान देना चाहिए, यानी कि ये purifier कौन-कौन सा सर्टिफिकेशन पास करता है। जैसे कि आप लोग दूसरे कैटेगरी में देखते हैं कि एक आईएसआई मार्क ये क्वालिफाई करता है या फिर एक हॉल मार्क क्वालिफाई करता है कि नहीं, इसी तरह इसमें भी आपको ये सर्टिफिकेशन ध्यान देना चाहिए। इन सर्टिफिकेशन में सबसे जो इंपॉर्टेंट सर्टिफिकेशन है वो है आपका AHM सर्टिफिकेशन। AHM का फुल फॉर्म होता है दोस्तों association of home appliance manufacturers. ये सर्टिफिकेशन आपको जरूर ध्यान देना चाहिए। नेक्स्ट फैक्टर की अगर हम लोग बात करें जो कि है warranty and after sale service. Generally दोस्तों आपको हर एक purifier में दो साल का वारंटी देखने को मिल जाएगा। इसके साथ साथ आपको आफ्टर सेल सर्विस और सर्विस सेंटर्स कितना अवेलेबल है वो भी आपको देखना चाहिए। अगर हम लोग purifier की फिल्टर चेंज के बारे में बात करें तो लगभग अभी सभी फिल्टर्स में एक फिल्टर चेंज इंडिकेटर मौजूद रहता है, जिससे कि आपको पता चल जाता है कि आपके purifier का फिल्टर चेंज करने का सही समय कौन सा है। दोस्तों, आपको एक purifier का फिल्टर आपके मैन्युफैक्चरर के रिकमेंडेशन के अनुसार ही आपको चेंज करना चाहिए आपको ऑप्टिमल परफॉर्मेंस मिलने के लिए। अगर आप लोग लेट करके चेंज करते हैं तो आपके फिल्टर जो है उसमें बहुत सारा डस्ट पार्टिकल्स एक्यूमुलेट होके उसको क्लॉग कर देगा। इसके वजह से क्या होगा दोस्तों, आपका जो purifier है उसमें लोड या प्रेशर बहुत ज़्यादा बन जाएगा। इसके वजह से आपका purifier का लाइफ स्पेन भी डिक्रीज हो जाएगा। इसी वजह से सही समय पे आपका फिल्टर चेंज करना बहुत आवश्यक है। दोस्तों, अगर हम लोग एक हेपा फिल्टर के लाइफ स्पैन के बारे में बात करें तो एक हेपा फिल्टर लगभग एक साल तक सर्विस दे देता है। वहीं पे हम लोग एक एक्टिवेटेड कार्बन फिल्टर के बारे में बात करें तो एक एक्टिवेटेड कार्बन फिल्टर लगभग डेढ़ से लेकर दो साल तक सर्विस दे देता है। और अगर हम लोग प्री फिल्टर के बारे में बात करें तो प्री फिल्टर दोस्तों जनरली वॉशेबल होता है। वो आप हर एक टाइम इंटरवल के बाद खुद हैंड वॉश करके उसको रिप्लेस कर सकते हैं। अब हम लोग अगर बात करें लास्ट फैक्टर जो कि है बजट के बारे में, तो दोस्तों आपको एयर फिल्टर दस हज़ार से लेके एक लाख तक बहुत सारा वेरिएशंस देखने को मिल जाएगा। आपको तो पता ही होगा जितना आपका बजट का रेंज भी ज़्यादा होगा उतना ही आपका air purifier का क्वालिटी भी अच्छा होता जाएगा। इसीलिए आप थोड़ा ज़्यादा पैसा देके एक अच्छा वाला purifier खरीदने की ही कोशिश कीजिएगा।
तो दोस्तों ये सारे फैक्टर्स ध्यान देने के बाद अब हम लोग देख लेते हैं कि मेरे रिसर्च के अकॉर्डिंग मैंने टेन purifiers आपके लिए लिस्ट करके रखा है। तो चलिए दोस्तों वो लिस्ट हम लोग अभी देख लेते हैं।